नमस्कार दोस्तों, एक और चुनाव नतीजों में भारतीय जनता पार्टी को बड़ा झटका लगा है। इस चुनाव नतीजों में भारतीय जनता पार्टी निर्दलियों से भी पीछे छूट गई है। वहीं कांग्रेस पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के बीच कांटे की टक्कर हुई है। जहां दोस्तों, आपको बता दें, Haryana में नगर निकाय के चुनाव हुए थे, जिसमें भारतीय जनता पार्टी को अपने ही गढ़ में बड़ा झटका लगा है। कई जगहों पर भारतीय जनता पार्टी बड़े अंतरों से हारी है। वहीं कांग्रेस पार्टी की कई जगहों पर बड़ी जीत हुई है। जहां दोस्तों, Haryana निकाय चुनाव में कौन सी पार्टी कितनी सीटों पर जीत चुकी है, किस पार्टी को कहां से कितनी कितनी सीटें मिली हैं, आपको एक एक कर डिटेल से बताएंगे। लेकिन इससे पहले आपको क्या लगता है, हमारे देश में होने वाले सभी चुनाव और वोटों की मतगणना निष्पक्ष तरीके से होनी चाहिए? अगर आप भी इस बात से सहमत हैं तो अपनी राय कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। साथ ही इस वीडियो पर अपना एक लाइक जरूर दें, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमारे मेहनत का असली फल होता है। और साथ ही इस वीडियो को शेयर भी करें। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें और उसके साइड में दिए गए घंटी को भी बजा लें। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, हाल ही में Haryana में निकाय के चुनाव हुए थे, जिसके लगभग नतीजे सामने आ रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, पहले आपको Haryana निकाय चुनाव के नतीजे बताएंगे, इसके बाद आपको कर्नाटक निकाय चुनाव के नतीजे भी बताएंगे। ये दोनों नतीजे एक साथ आ रहे हैं। पहले Haryana नगर निकाय चुनाव की बात करते हैं तो आपको बता दें, Haryana निकाय चुनाव में Haryana के पंचकुला नगर निगम के एक मेयर सीट और 20 पार्षदों के लिए, वहीं अंबाला शहरी क्षेत्र में एक मेयर पद और 20 पार्षदों के लिए, सोनीपत शहरी इलाकों के नगर निगम के एक मेयर पद और 20 पार्षदों के लिए, वहीं रेवाड़ी नगर परिषद के एक अध्यक्ष पद जिसमें 31 वार्ड पार्षद के लिए, हिसार के उकलाना नगर पालिका के एक चेयरमैन और 13 पार्षद के लिए, रोहतक के सांपला नगर पालिका के एक चेयरमैन और 15 पार्षद, रेवाड़ी के धारूहेड़ा नगर पालिका के एक चेयरमैन और 17 पार्षद के लिए ये चुनाव हुए थे। नतीजों के मुताबिक भारतीय जनता पार्टी को कई जगहों पर बड़ा झटका लगा है। जनसत्ता के मुताबिक भाजपा को Haryana निकाय चुनाव में बड़ा नुकसान हुआ है। एक सीट ही भारतीय जनता पार्टी जीतने में अब तक कामयाब हो पाई है। वहीं अमर उजाला के मुताबिक भारतीय जनता पार्टी को Haryana निकाय चुनाव में करारी हार मिली है। दो नगर निगम और तीन नगर पालिकाओं में भाजपा को शिकस्त का सामना करना पड़ा है। आज तक के मुताबिक Haryana निकाय चुनाव में भारतीय जनता पार्टी सिर्फ पलवल में अब तक जीत पाई है और सोनीपत और अम्बाला में करारी हार का सामना करना पड़ा है। जी हाँ दोस्तों, अब तक किस पार्टी को कहां से कितनी कितनी सीटें मिली हैं, उसकी बात करें तो सोनीपत नगर निकाय चुनाव में महापौर का पद कांग्रेस के खाते में गया है। यहां से कांग्रेस उम्मीदवार निखिल मदाल ने भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी ललित बत्रा को 13,818 मतों से हराकर जबरदस्त जीत दर्ज की है, जबकि यहाँ के पार्षद पदों के लिए जिसमें 20 वार्ड हैं, उसके 19 वार्डों के नतीजे आ चुके हैं। हालांकि आपको बता दें, Haryana निकाय चुनाव के मतों की गिनती अभी जारी है, लेकिन अब तक के आए नतीजों के मुताबिक सोनीपत नगर निगम की 20 सीटों में से भारतीय जनता पार्टी के खाते में 9 सीट गई है और कांग्रेस के खाते में भी 9 सीट ही गई है। यहाँ पर अन्य के खाते में एक सीट गई है, लेकिन सोनीपत नगर निगम में कांग्रेस ने अपना झंडा फहराया है। वहीं अम्बाला में अनिल विज के गढ़ में भी भारतीय जनता पार्टी को बड़ी हार मिली है। आपको बता दें, Haryana के कैबिनेट मंत्री अनिल विज के इलाके में भारतीय जनता पार्टी को हार का सामना करना पड़ा है। अम्बाला नगर निगम में मेयर पद के लिए जन चेतना पार्टी के उम्मीदवार रानी शर्मा ने जीत दर्ज की है। रानी शर्मा ने भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी वंदना शर्मा को हराकर यह जीत दर्ज की है। जी आपको बता दें, अम्बाला नगर निगम में जो 20 सीटें हैं उसमें भारतीय जनता पार्टी को अब तक तीन सीटों पर जीत मिली है, जबकि कांग्रेस को भी तीन सीटों पर जीत मिली है। वहीं अन्य के खाते में भी तीन सीटें गई हैं। हालांकि पंचकुला नगर निगम में भारतीय जनता पार्टी ने बढ़त बनाई हुई है। पंचकुला नगर निगम के मेयर पद के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के कुलभूषण गोयल अब तक के गिनती के मुताबिक लगभग साढ़े चार हजार के ऊपर वोटों से आगे चल रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी प्रत्याशी को अब तक उनतालीस हजार वोट मिले हैं, जबकि कांग्रेस को चौंतीस हजार दो सौ उनहत्तर वोट मिले हैं। वहीं पंचकुला नगर निगम की कुल 20 वार्डों की बात करें तो अब तक के सात सीटों के नतीजे आए हैं, उसमें भारतीय जनता पार्टी और जेजेपी के खाते में पांच और एक सीटें गई हैं। वहीं कांग्रेस के खाते में एक सीट गई है अब तक। हालांकि कई सीटों पर भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच कांटे का मुकाबला चल रहा है। अब तक सिर्फ सात सीटों के नतीजे आए हैं, बाकी तेरह सीटों के नतीजे यानी पंचकुला नगर निगम के तेरह सीटों के नतीजे आने बाकी हैं। वहीं रेवाड़ी में भी भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी पूनम यादव ने अध्यक्ष पद का चुनाव जीत लिया है। रेवाड़ी नगर परिषद की कुल इकतीस सीटों में से यानी वार्डों की इकतीस सीटों में से दस सीटों के नतीजे आ गए हैं, जिसमें भारतीय जनता पार्टी को अब तक तीन सीटों पर जीत मिली है। वहीं कांग्रेस समर्थित पार्टी को अब तक एक सीटों पर जीत मिली है और अन्य के खाते में छह सीटें गई हैं। वहीं सांपला में सांपला नगर पालिका में भारतीय जनता पार्टी को करारा हार का सामना करना पड़ा है। सांपला में निर्दलीय प्रत्याशी ने भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त दी है। वहीं हुड्डा के गढ़ माने जाने वाले रोहतक में भी भारतीय जनता पार्टी की बड़ी हार हुई है। सांपला नगर पालिका चेयरमैन पद के लिए 4000 से ज्यादा वोटों से निर्दलीय प्रत्याशी पूजा ने जीत दर्ज की है। निर्दलीय उम्मीदवार पूजा को छह हजार छह सौ अड़सठ वोट मिले हैं, जबकि भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को महज दो हजार चार सौ वोट ही मिले हैं। वहीं उकलाना नगर पालिका के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी जेजेपी के साथ कांग्रेस भी निर्दलियों के सामने पिछड़ गई है। यहाँ पर निर्दलियों ने जबरदस्त जीत दर्ज की है। जी हाँ, उकलाना नगर पालिका के जो तेरह वार्ड हैं, उन सभी तेरह वार्डों में निर्दलियों ने जीत दर्ज की है। यहाँ न तो भारतीय जनता पार्टी और न ही कांग्रेस और न ही आईएनएलडी का खाता खुला है। यहाँ तीनों पार्टियों को पछाड़ते हुए निर्दलियों ने जीत दर्ज की है। वहीं धारूहेड़ा नगर पालिका के प्रधान चुनाव में भी निर्दलियों ने बाजी मारी है। धारूहेड़ा नगर पालिका प्रधान के लिए निर्दलीय प्रत्याशी कंवर सिंह ने यहाँ से जीत दर्ज की है। निर्दलीय प्रत्याशी कंवर सिंह को तीन हजार अड़तालीस वोट मिले थे। आपको बता दें, कंवर सिंह धारूहेड़ा के पूर्व सरपंच भी रह चुके हैं। आपको बता दें, Haryana में पहली बार मेयर का चुनाव हुआ है। Haryana में तीन नगर निगम समेत सात निकाय चुनाव के नतीजे आज आ रहे हैं। सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस बार मेयर की सीधी वोटिंग को लेकर Haryana का पहला चुनाव हुआ है। इससे पहले पार्षद ही मेयर चुनते थे, लेकिन इस बार मेयर चुनने के लिए सीधे वोटिंग हुई है। वहीं आपको बता दें, कर्नाटक में भी निकाय के चुनाव हुए हैं। कर्नाटक ग्राम पंचायत चुनाव में अब तक यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी सबसे आगे चल रही है। जी आपको बता दें, कर्नाटक की बहत्तर हजार ग्राम पंचायतों में दो चरणों में चुनाव कराए गए थे। कर्नाटक ग्राम पंचायत के नतीजे अब सामने आ रहे हैं। हालांकि वोटों की गिनती जारी है, लेकिन अब तक जो रुझान सामने आए हैं उसमें भारतीय जनता पार्टी सबसे आगे चल रही है। जी आपको बता दें, अब तक जो रुझान सामने आए हैं उसमें भारतीय जनता पार्टी बारह हजार सात सौ पंचानवे सीटों पर आगे चल रही है। वहीं नौ हजार पाँच सौ पैंतालीस सीटों पर कांग्रेस ने लीड बनाई हुई है और कांग्रेस समर्थन वाली पार्टी जेडीएस ने चार हजार तीन सौ एक सीट पर लीड बनाई हुई है, जबकि यहां पर अदर तीन हजार सात सौ सतहत्तर सीटों पर लीड बनाई हुई है। आपको बता दें, कई सीटों के नतीजे आ चुके हैं, जिसमें अब तक भारतीय जनता पार्टी ने चार हजार दो सौ अट्ठाईस सीटों पर जीत दर्ज कर चुकी है। वहीं बहत्तर हजार ग्राम पंचायतों में से कांग्रेस ने अब तक दो हजार दो सौ पैंसठ सीटों पर जीत दर्ज कर चुकी है। वहीं कांग्रेस समर्थन वाली पार्टी जेडीएस की बात करें तो जेडीएस भी बहत्तर हजार में से एक हजार एक सौ सड़सठ सीटें अब तक जीत चुकी है। वहीं निर्दलियों के खाते में अब तक छह सौ अठहत्तर सीटें गई हैं। आपको बता दें, यहाँ के बहत्तर हजार ग्राम पंचायतों में पहले चरण में एक सौ सत्रह तालुका की तीन हजार ग्राम पंचायतों में वोट डाले गए थे और दूसरे चरण में एक सौ नौ तालुका की दो हजार सात सौ नौ ग्राम पंचायतों के लिए चुनाव कराए गए थे। यहाँ पर वोटों की गिनती लगातार चालू है। वहीं Haryana निकाय चुनाव की भी वोटों की गिनती चल रही है। हालांकि कुछ ही देर में माना जा रहा है कि Haryana और कर्नाटक निकाय चुनाव के नतीजे यानी फाइनल नतीजे सामने आ जाएंगे। जैसे ही इन दोनों निकाय चुनाव के फाइनल नतीजे सामने आएंगे, वैसे ही हम आपको दोनों निकाय चुनाव के फाइनल नतीजों का अपडेट लेकर सामने आएंगे।